दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे वेट के उपर बहुत सारे सवाल आते हैं मुझे कि एक मैने में डिपी क्रॉस चिक्स कितना वेट लेता है या दो मैने में कितना वेट लेता है दोस्तो या फिर एक केजी वेट लेने के लिए उनको कितना समय लगता है यह सब चीजे मुझ जाती है अक्सर पिवर देशी चूजा है कि दोस्तों मैं आप लोग को कुछ दिखा देता हूं यह जो है देखो कुछ चूजे ऐसे आजाते हैं यह पिवर देशी है जो काफी छोटा रहे चुका है यह भी इनमें मिक्स होके आ जाता है कहीं न कहीं एक मुर्गी या मुर्गा दोस्तों अब अगर हम लोग बात करते हैं वेट के उपर तो आज मेरा पोल्टरी फार्म को पचास दिन पूरा हो चुका है पचास दिन पूरा हो चुका है और यह अपने जो चीक्स आए थे टोटल थावजन चीक्स आए थे जिसमें से मेरी मौटलेटी हो चुकी है पचास की 50 की mortality हो चुकी है और मेरे 550 पंची भीक चुके है तो ये स्रिफ 450 पंची बागी है और दोस्तों जो भीक चुके है उसमें जो बड़े-बड़े चूजे बनते गए उन्हें मैं बेचता चला गया और ये जो छोटे-छोटे बचे होए थे ये वाले चूजे है जो आज बड़े हो चुके है तो दोस्तों सबसे पहले मैंने गलती ये कि कि जो बड़े-बड़े चूजे होने लग गए थे उसे बेचना नहीं चाहिए था वो जल्दी वेट गेन कर रहे थे तो मुझे उसे साइड में निकालके उसे जल्दी बड़ा करने के लिए रखना चाहिए था और चूजे पहले बेचने चाहिए थे क्योंकि मैं बच्चे बेचता हूँ आपको पता है एक मैं आदा किलो का जब वेट आ जाता है तब मैं बेचना चालू कर देता हूँ मेरे यहाँ पे उसी चीज को डिमांड जादा है तो दोस्तों आज मैं आपको यह और एक चीज बता का एवरेज मिला तो मतलब मैं बोल सकता हूँ कि 50 दिन में डीपी क्रॉस का चूजा एक केजी वेट ले लेता है और उससे भी जल्दी ले लेता है दोस्तों क्योंकि मेरा दूसरा जो बैच है वो भी मैं आपको अगली वीडियो में दिखा दूँगा उसमें काफी अच्छ तो लग रहा है मैंने जो गलती की ओ गलती आप मत करना दोस्तों जो अगर आप पहले बेच रहे हो तो जो छोटे रहे गए है उन्हें पहले बेचो क्योंकि उनमें ग्रोथ नहीं होती है और उनमें बीमारी जादा आ जाती है और जो बड़े अपने हो गए है उन्हें बड दूस्तो आज की वीडियो में इतना ही मैं फिर एक बार आपको बता दू अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना दूस्तो